हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है jkstudy channel में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो जैसा आप सभी को पता है कि अब वर्तमान में जे जे एस एस सी ने फिर से विज्ञा फिर से आपका एग्ज़ाम डेट को जारी किया है, जो है अगले महीना 2024 का जनवरी का 21 और 28 जनवरी को एग्ज़ाम डेट को रखा है। तो फिर भी आप सबों के सामने थोड़ा सा और समय मिल पाया है। तो हम लोग अभी सोच रहे हैं कि जो झारखंड जीके जो है आपका, झारखंड का इतिहास हो, झारखंड का भूगोल हो, तो ये सारे के सारे को जितना जल्दी जो संक्षेप में हो उसको रिवीजन के तौर पे हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग आज से जो शुरू कर रहे हैं वो है झारखंड का संक्षिप्त जो विवरण है, संक्षिप्त परिचय है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और आज के जो वीडियो है उस पर हम लोग झारखंड का परिचय के बारे में हम लोग जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो जैसा आप सबों को पता है कि जो झारखंड हमारा जो राज्य है वो एक भारत का एक राज्य है और ये जो है हमारे झारखंड की राजधानी रांची है। और अगर हम लोग बात करते हैं सीमाएं की, है ना, कौन कौन सा हमारा पड़ोसी स्टेट है, उन सब के बारे में भी हम लोग जानकारी पा लेते हैं। तो झारखंड की सीमा जो है उत्तर में बिहार, पश्चिम में उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और दक्षिण में उड़ीसा और पूरब में पश्चिम बंगाल को छूती है। मतलब कहा जाए तो झारखंड की जो सीमा है वो पांच राज्यों को छूती है। मतलब झारखंड का जो पड़ोसी राज्य है पांच पड़ोसी राज्य है, ठीक है। और झारखंड में तो बहुत सारे, झारखंड का जो है अगर कहा जाए जो पूरा प्रदेश है वो छोटा नागपुर के पठार पर स्थित है और इसलिए झारखंड को कभी-कभी छोटा नागपुर कह के भी पुकारा जाता है। और पूरा जो झारखंड है वो वनों के अनुपात में जो है भारत में एक प्रदेश में एक अग्रणी राज्य भी माना जाता है। लेकिन वर्तमान समय में जितना परसेंटेज होना चाहिए आ, वनों की संख्या, वनों का परसेंटेज, वो उतना अब झारखंड का नहीं रहा, क्योंकि बहुत सारे अब औद्योगिकीकरण हो रहे हैं जिसके कारण से वृक्षों को काटा जा रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वृक्षों को ही काटा जा रहा है, बल्कि वृक्षारोपण भी किए जा रहे हैं, ठीक है। और जैसा आप सबों को पता है कि ये जो झारखंड राज्य जो है वो पहले बिहार का हिस्सा था, ठीक है। और उस समय झारखंड को दक्षिणी बिहार कह के, के पुकारा जाता था, ठीक है। और वहीं से झारखंड प्रदेश का सृजन हुआ है।
और अगर हम बात करते हैं प्रदेश के, मतलब हमारे झारखंड प्रदेश के बड़े बड़े शहरों में, तो सबसे पहला तो आपका झारखंड की राजधानी रांची है, फिर आपका जमशेदपुर, धनबाद, बोकारो, है ना। तो ये सारे झारखंड के सबसे बड़े प्रदेशों में से एक माना जाता है। चलिए अब हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि झारखंड का नामकरण किस तरह से हुआ, किस आधार पे हुआ, ठीक है। तो जैसा आप सबों को पता है, झारखंड दो शब्दों के मिलन से बना है, झार और खंड, ठीक है। झार का मतलब होता है वन, जंगल, और खंड का मतलब होता है भाग, ठीक है। तो उसी तरह से जो झारखंड राज्य है, देश में सर्वाधिक जंगली क्षेत्र वाला राज्य माना जाता है और इसी जंगल के कारण झारखंड राज्य का नाम रखा गया। जैसे झारखंड झार अथवा झाड़ जंगल को दर्शाता है, वही खंड जो है एक टुकड़ा मतलब भाग को दर्शाता है, ठीक है। और यह राज्य अपने नाम के अनुसार मूल रूप से एक वन क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो इसी के आधार पे झारखंड शब्द का यहाँ पे निर्माण किया गया। जब झारखंड राज्य का निर्माण किया गया तो उसी के आधार पे इसका भी नाम रखा गया। और साथ ही साथ जब झारखंड का मांग किया जा रहा था तो उस वक्त झारखंड आंदोलन कह के, के आंदोलन चलाए जाते थे, तो उन्हीं आंदोलनों आंदोलनों को देख करके भी इस प्रदेश का नाम रखा गया, ठीक है। चलिए अब लोग थोड़े से और जानकारी पा लेते हैं। तो हमारे झारखंड राज्य का जो गठन की बात करते हैं तो वो हुआ था 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, और भारतीय संघ में राज्य का स्थान आपका 28वां स्थान है। और नामकरण की बात करती है, कहा जाए तो अभी हमने इस पर बात किया कि यहाँ पे अधिक जंगल झाड़ी की सर्वाधिकता को पाते हुए इस राज्य का नाम झारखंड रखा गया। और राज्य की राजधानी रांची है, उपराजधानी की बात करते हैं तो दुमका है, और औद्योगिक राजधानी की बात अगर हम लोग करते हैं तो वो होगा आपका जमशेदपुर। और राज्य के क्षेत्रफल की बात करें तो वो होगा आपका 79,714 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल। और राज्य के क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम लोग देखते हैं तो भारत में सोलहवें स्थान पर है हमारा झारखंड राज्य। और राज्य में भारत का कुल क्षेत्रफल का भाग अगर बात करें तो वो होगा दो दशमलव चार दो प्रतिशत, ठीक है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रमंडल आपका उत्तरी छोटा नागपुर होगा, ठीक है, सबसे बड़ा प्रमंडल। अगर छो, सबसे छोटी प्रमंडल की बात करें तो पलामू प्रमंडल हो गया। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला तो वो होगा आपका पश्चिमी सिंहभूम। और सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से तो वो होगा आपका रामगढ़। अब वैसे आप लोगों को बताते चलूँ कि जो आज से जो हमने वीडियो शुरू कर रहा है वो कहा जाए तो एक रिवीजन के तौर पे होगा।
क्योंकि इसे मैं, क्योंकि आप ये सबको पढ़ चुके हैं, फिर भी मैं एक रिवीजन के तौर पे एक वीडियो अगर आप लोग देखते हैं इसको, तो इसको आप अपने दिमाग पे रख सकते हैं। तो इसी उद्देश्य से मैंने ये वीडियो को लाने का कोशिश किया है, ठीक है। तो इस पे ज़्यादा डिस्कशन मैं नहीं करूँगा, जितना भी पॉइंट बाय पॉइंट की बातें हैं, मुख्य बातें हैं, उन सारी बातों को मैं यहाँ पे बताने का काम करूँगा, ठीक है। चलिए, जैसा हमारा झारखंड राज्य है उसका आकार की बात करते हैं तो चतुर् चतुर्भुज आकार का है, ठीक है। इस तरह से अगर हम लोग बात करते हैं तो अगर हम बात करते हैं पूरब से पश्चिम के विस्तार का, तो किलोमीटर की बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, तो वो होगा आपका चार सौ तिरसठ किलोमीटर पूरब से पश्चिम की ओर। और अगर ग्रामीण क्षेत्रफल की बात करते हैं तो वो होगा आपका सतहत्तर हजार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर। ग्रामीण क्षेत्रफल झारखंड में इतने पाए जाते हैं। और शहरी क्षेत्रफल सत्रह हजार बानबे वर्ग किलोमीटर। जैसे यहाँ पे आपने उत्तर से पश्चिम की बात हमने यहाँ पे किलोमीटर देखी, और अगर हम दक्ष-, उत्तर से दक्षिण की बात करते हैं इस आधार पे, तो 380 किलोमीटर हमारा झारखंड प्रदेश है उत्तर से पश्चिम। और आप सबों को पता होगा कि झारखंड प्रदेश से एक रेखा गुजरती है अक्षांश रेखा में, तो वो होगा आपका कर्क रेखा। और जो कर्क रेखा जो है वो पांच जिलों को छूती है। एक हो गया लातेहार, लोहरदगा, गुमला, रांची और रामगढ़ से होकर आपकी कर्क रेखा गुजरती है। और जैसा भी, और अगर राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य, जैसा अभी शुरुआत में ही हमने पढ़ा, अभी इसमें देखा कि पांच राज्यों को छूती है, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। तो ये पांच राज्यों को हमारा झारखंड राज्य स्पर्श करता है, छूता है। और अगर बात करते हैं कि बिहार जो प्रदेश है आपका, हमारा पड़ोसी राज्य, तो झारखंड की कौन-कौन सी जिला है जो बिहार की सीमा को छूती है, तो वो हो गया आपका दस जिला जो है वो बिहार की सीमा को छूती है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, गढ़वा है, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका और गोड्डा, साहेबगंज। तो इतने सारे दस जिले हैं जो बिहार की सीमा को छूती है। और अगर बात करते हैं पश्चिम बंगाल की, तो झारखंड की भी यहाँ पे दस जिला है जो छूती है पश्चिम बंगाल को। साहेबगंज है, पाकुड़ है, दुमका, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो, रामगढ़, रांची, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम। तो ये सारी बातें यहाँ पे हम लोग देख पाते हैं। और अगर आप सबों को यहाँ पे क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि झारखंड का वो कौन ऐसा जिला है, एकमात्र जिला है जो यूपी को छूता है, ठीक है, मात्र एकमात्र ही जिला है जो यूपी को छूता है और वो है आपका गढ़वा जिला। तो यहाँ पे हम लोग देख पाते हैं। लेकिन यहाँ पे इससे संबंधित मैं एक अलग से वीडियो लाऊंगा जो झारखंड की सीमा से संबंधित होगा कि कौन-कौन सा जिला है जो अन्य राज्यों को छूती है, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। तो आज के वीडियो में बस एक मात्र परिचय था जो हमने झारखंड के परिचय के रूप में देखा है। और अगला क्लास जो होगा वो होगा आपका झारखंड के इतिहास से संबंधित होगा, जैसे यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं वैदिक एवं महाभारत काल, है ना। तो ये सारी बातें तो जरूर से जरूर जुड़िएगा और मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द झारखंड का इतिहास है उसको जल्द से जल्द कंप्लीट करूँ और आज से रोज़ाना इससे संबंधित आज से वीडियो आएंगे, ठीक है। तो यही है आज का वीडियो। आज की वीडियो में हमने जाना झारखंड के परिचय के बारे में जो छोटी सी जानकारी रही है। तो चलिए इसी आशा के साथ कि वीडियो आप सबों को काफ़ी फ़ायदेमंद रहा होगा। वैसे आज का वीडियो तो वैसा परिचय ही था झारखंड से संबंधित और जो मुख्य बातें हैं उन्हीं सारी बातों को मैंने यहाँ पे रखने का प्रयास किया है और कोशिश करूँगा वीडियो को और अच्छी तरह से आप सबों के सामने लाने का प्रयास करूँगा और जिसके द्वारा से आप सबों को काफ़ी मददगार साबित होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। जो भी बातें बताई गई वो सारे के सारे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ऐसे ऐसे परीक्षाओं में आ चुके हैं क्वेश्चन, कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो आ चुके हैं। तो और हाँ, और यहाँ पे एक बात मैंने आपको नहीं बताया जो अभी मैं देख रहा हूँ, और हमारा झारखंड प्रदेश है जो खनिजों से भरपूर है, हर एक तरह की खनिज है जो हमारे झारखंड में दिए गए हैं, इसलिए झारखंड प्रदेश को भारत का रूर भी कहा जाता है। और रूर क्या है? रूर एक खनिज प्रदेश है जो यूरोप महाद्वीप के जर्मनी प्रदेश में, जर्मनी देश में स्थित है। और जैसा हमारा झारखंड प्रदेश है, जैसे यहाँ पे बहुत सारे खनिज मिलते हैं जितने इतने की अन्य राज्यों में भी नहीं मिलते हैं, उसी प्रकार आपका जर्मनी का ये जो रूर क्षेत्र जो है वहाँ पर भी झारखंड की तरह वहाँ खनिजों की भरमार है, इसलिए हमारा झारखंड को भारत का रूर भी कहा जाता है।
तो चलिए इसी बात के साथ मैं आज के इस क्लास को, इस सेगमेंट को मैं यहाँ पे समाप्त करता हूँ। तो वीडियो आप सबों को कैसा लगा? वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।